वाकड जैसे लोकेशन पे यह हमारा 3BHK है इसका काफ़ेट प्रिसाइजली 958 स्करफिट का है दो बालकनी मिल रहे हैं आपको इसमें और आप इज़र है 39 एर का लिगसी है हाइवे नस्दीक है वर्ट्राड सेंटर से भी नस्दीक है जो अब कमिंग है चाहिए वाकड जैसे लोकेशन पे हाइवे के नस्दीक 3DHK है और वो भी अरांड 1000 स्करफिट का कापेट वो भी 100 फिट रोटकेच प्रॉपर्टी डबल वालकनी फ्लैट 13 फिट के मास्टर बेट्रूम चाहिए आप दोन आप दोन आप दोन नमस्कार मैं सागर रेनवे डिरेक्टर आप पुने प्रॉपर्टी गाइड आपका हार देख स्वागत करता हूं आज हम वाकड में आए हुए है कि जिसमें हम आपको दिखाने वाले है तू आइंड फ्री बीच के ऑप्शन्स न्यू लांच है ब्रांडे डिवलपर है सोफीट रोट प्रच प्रॉपर्टी है और चाहिए कि आपको तो चलिए यह प्रोजेक्ट के बारे में और थोड़ा डिटल लेते हैं वेलकम टू यूवर फ्री बीच के यह हमारा फ्री बीच की का संपल फ्लाट है जिसका कापट प्रिसाजली 958 स्करफिट कर तो आरांड 1000 बात तो कर सकते हैं जैसे आप एंट्री करते हो तो हमें यह एक प्राइवसी के लिए लॉबी एडिशनल दिया गया है जो लॉबी का जो साइज है यह साइज आपको 5 by 4 का लॉबी मिलेगा कि जिसमें आप आपके यहां पर मिरर रहेगा तो यहां पर कुछ शोपीस जो रहता है वो एंट्री में आप लगा सकते हो कि जिससे आप जब घर में एंट्री करते हो तो बड़ी अलगना चाहिए ना आईए हॉल देखते हैं यह है आपका हॉल कि जिसका साइज आपको मिलने वाला है 10.10 by 17 अराउंड याने 11 बाए 17 भी बात कर सकते हैं हॉल में आप देखोगे तो यह साइड में आपका प्रॉपर डाइनिंग का अरेंजमेंट हो सकता है फोर सीटर डाइनिंग तो बहुत ही आराम से यहां पर बिठाया गया है तो आप भी बेट सकते हैं तो यह आप देखोगे तो सोफा का अरेंजमेंट और फैक ली आपको यहां पर आपका हो सकता है उपर आपका कुछ डेकुरिटीप पीस रहेगा तो वो कर सकते हो वो तो आपका इंटेर वाला बता देगा के TV unit के लिए reserve किया गया है exactly हम इसके सामने देखेंगे तो balcony दिया गया है balcony covered balcony है covered balcony का जो size है यह आपको 6.1 by 10.6 का बहुती बढ़िया covered balcony मिल रहा है चलिए अभी हम kitchen देखते हैं आपको मैंने position तो भूली गया यहां का यह जो project है यह new launch project है तो RERA में इसका position date मेंचन किया गया December 2026 बट बड़ा builder है 39 year का legacy है तो आपको यह जो project है यह जल्दी deliver हो जाएगा अभी फिलाल current status का बात करेंगे तो plint का जो काम already हो चुका है तो plint के लिए सबसे ज़्यादा time लगता यह हो चुका अभी तो slab यह आगे बड़ाना है तो वो जल्दी हो जाएगा चलिए अभी kitchen देखते है यह है आपका kitchen की जहाँ पे में भी आपकी family की जो सबसे important member है इनका यह है home ground यह kitchen का size है 8 by 9.6 एक plain platform with rich tiles आपको यहाँ पे मिलेगा यहाँ पे electric fitting भी दिया गया है आप देखोगे तो sink भी एक quality का provide हुआ है sink के साथ में उपर jaguar के ही आपको water filter के लिए भी points mention किया गया है यह kitchen के बाज़ों में आपको dry balcony space मिलेगा जिसका size 8 by 3.9 का है अच्छा space दिया गया है एक मुझे अच्छी बात यह लगी कि आपको sink इधर भी मिल रहा है और dry balcony भी addition sink provide हो रहा है चलिए अभी हम देखते हैं आपके बच्चों का रूम जिसको children room भी बोला जाता है या common bedroom भी बोला जाता है यह है आपका common bedroom या child room जिसका size 10 by 11 का size है इसमें ध्यान दीजिए 10 by 11 यह size है बड़ इसके अलावा आपको यह space एक्ष्ट्रा मिल रहा है so understand it यहाँ पे उन्होंने बच्चों के लिए study table का provision किया गया है बड़ यहाँ पे आप wardrobe भी कर सकते हो या study table भी कर सकते हो आपका अगरे choice तो आपका यह है अब इसके exactly सामने यह देखिए आपका common जो wash basin है यह बहुत ही simple way में यहाँ पे suit या किया गया है यहाँ आप देखोगे तो नीचे platform भी आपको प्रॉपर एक अच्छा quality का मिलेगा फिटिंग्स पूरे सेरा एंड जैगवार के फिटिंग्स है तो यहाँ पे आपको यह तो मिलेंगे बट मिलर ऐसा आपको लगाना पड़ेगा मिलेगा नहीं ठीक है तो आईए आप नहीं तो यहाँ वाले हैं आपका मस्टर वेड्रूम जिसका साइज बड़ा साइज दिया गया है 13 बाइ इलेवन का स्पेशियस मास्टर बेडरूम विट अडिशनल बालकनी दो बालकनी मिल रहें आपको इसमें तो इसमें आप देखोगे तो space utilization बहुत बढ़िया किया गया है exactly इसके सामने आप TV का setup ये side में कर सकते हो यहाँ पे आप जो भी आपको करना है शोपीस का वगरा वो भी आप definitely कर सकते हो आप को wardrobe देखोगे तो wardrobe यहाँ पे proper way में आप कर सकते हो and dressing table आपके लिए नहीं लेकिन में भी आपके missis देख रहे हैं इनके लिए important है यह है dressing table जिसका ऐसे टाइप में आप provision कर सकते हो आप देखते हैं master bathroom जिसका size 4.5 by 7.8 again quality fittings है आप देखोगे कि jaguar रहेगा सेरा रहेगा premium quality के fittings आपको यहाँ पे मिल जाएंगे चले बाकी के detail लेने के लिए अरे यह हमारा 3BH के है तो guest bedroom तो देखना बनता है ना आये ऐसा मत करो मेरी जान guest bedroom के लिए आपको यहाँ पे special privacy दिया गया है एक छोटा सा lobby create करके इसके अलावा जैसे इंटी करते हो यहाँ पे वाश्रूम है वाश्रूम का size आप देखोगे तो 7.9 by 4.5 it's a very good size and आपके guest के लिए यह है guest bedroom जिसका size है 10 by 11 तो यह size भी मैं बोलूंगा अच्छा size है क्योंकि इसमें additional चीज wardrobe का provision again अलत किया गया है यहाँ पे by default study work के लिए कुछ space किया गया है यहाँ पे आप वाटरूप करोगे तो यह आईधर का जो वाटरूप का space जो यूज हुआ है वो यहाँ पे बच जाएगा और यह room जो है और बड़ा दिखेगा जो इंशॉड क्या है कि यह प्रोजेक वाकर में है आपको हाइवे नजदीख है 100 विट रोटेज प्रॉपर्टी है वर्ट्रड सेंटर से भी नजदीख है जो अपकमिंग है यौन आईटी पाक से भी नजदीख है 3BH के बड़ा डेवलपर है 1000 अराउंड कार्पेट आपको मिल रहा है और प्राइजिंग वाकर का प्राइजिंग आप देखोगे तो अराउंड अच्छा डेवलपर का छोटा मोठा करें आँगे तो सवा करोड एक करोड तीस एक करोड चालिस देर करोड तो भी 3bH के आते हैं हम आपको देरें सिर्फ एक करोड़ पाच लाख में और फैमिली के साथ आते हो तो हम आपको पिकेंड ड्रॉब भी दे रहे हैं और क्या चाहिए जस्ट उपर जो नंबर दिया गया है उस पे कॉल करो और आपका बिजिट शरूल कर ले रहा है थन्यवाद आपको हमारा प्रैस पसंद आ रहा है हमारे वीडियो आपको अच्छे लग रहे है तो आप नीचे सब्सक्राइब जरूर कीजेगा हमारा ये प्रजेक्ट आपको अच्छा लगा तो लाइक जरूर कीजेगा और आपके दोस्तों को शेर करना मत बुलिएगा